नमस्ते दोस्तों केडी रेसिपी में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ सेवैया कस्टर्ड रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी, बहुत बढ़िया लगता है। मीठा खाने का मन हो या कोई भी मेहमान आए तो ये वाली चीज़ आप परोस दोगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो इसके लिए हमने ये एक कढ़ाई ले ली है। तो कढ़ाई के अंदर मैं एक चम्मच घी डाल दूँगी। घी डालने के बाद हम इसके अंदर seviyan डाल देंगे। मैंने यहाँ पे आधी कटोरी के हिसाब से seviyan ले ली है और हम इस seviyan को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। आपकी seviyan यहाँ पे रोस्टेड है तो आपको ये वाला स्टेप बिल्कुल भी करने की कोई ज़रूरियात नहीं है। और मेरी यहाँ पे रोस्टेड नहीं है, इसीलिए मैं यहाँ पे रोस्ट कर लूँगी seviyan को। Seviyan को रोस्ट करो तो इस बात का खास ध्यान रखो कि इसकी गैस की फ्लेम हमेशा धीरे रखो, हाई नहीं रखो। ना हाई रखोगे तो आपकी यहाँ पे seviyan क्या होगी, ऊपर ऊपर से तो पक जाएगी लेकिन अंदर से अच्छे से पकेगी नहीं। इसीलिए आपको यहाँ पे गैस की फ्लेम लो रखनी है, इस बात का खास ध्यान रखें। अब हमने दो तीन मिनट हो चुकी थी और ये हमारी seviyan बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ भून चुकी है। अब हम इसके अंदर दो कप के जितना दूध डाल देंगे यहाँ पे और हम इसको अच्छे से चला लेंगे और हमें इसको बार-बार चलाते रहना है, इसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये क्या होगा, आपस में चिपक जाती है। मैं यहाँ पे दो चम्मच भर के वेनिला कस्टर्ड ले रही हूँ पाउडर। अब हम यहाँ पे आधा कप दूध डाल देंगे। दूध डालने के बाद हमें इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेना है, इसमें बिल्कुल लम्स न रहे, इस बात का खास ध्यान रखें। इसको अच्छी तरह इस तरह से आपको मिक्स कर लेना है। अब हमारी seviyan यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ी-थोड़ी यहाँ पे फूलने लगी हैं। तो हम ये seviyan अच्छे से फूल जाए तो इसके बाद हम थोड़ी चीनी डाल देंगे। चीनी हमें इसी तरह seviyan पकने के बाद ही डालनी है, इस बात का खास ध्यान रखें। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा आधा कप के हिसाब से यहाँ पे थोड़ा सा दूध डाल रही हूँ। टोटल मैंने यहाँ पे तीन कप जितना दूध यूज़ किया है। इस तरह से हम इसको डाल देंगे। अब हम इसके अंदर वेनिला का कस्टर्ड पाउडर जो बना के रखा था इसको हम डाल देंगे। आप इसको डालो तो इस बात का खास ध्यान रखो, एक हाथ से डालो और दूसरे चम्मच से आपको इसको मिक्स करते रहना है, नहीं तो इसके अंदर लम्स हो जाते हैं। और आप जब भी वेन वो कस्टर्ड डालो कटोरी में भिगोया हुआ, वो आपको पहले चला लेना है, उसके बाद डालो, क्योंकि वो कस्टर्ड नीचे बैठ जाता है। इसीलिए ये चीज़ें खास ध्यान रखें। इस तरह से डालने के बाद हमारे यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से बन जाता है और गाढ़ा गाढ़ा हो जाता है। आप देख सकते हो।
ये हमारी बहुत ही बढ़िया वेनिला कस्टर्ड बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसी स्टेज पे यहाँ पे गैस ऑफ़ कर लेंगे क्योंकि ये ठंडा होगा तो थोड़ा और भी गाढ़ा होता जाएगा, इसीलिए हमें यहाँ पे ही इसका गैस ऑफ़ कर लेना है और इसको हम ठंडा होने देंगे। तो ये हमारा ठंडा हो चुका है, रूम टेम्परेचर पर आ गया है। अब हम इसको एक बर्तन के अंदर निकाल देंगे और निकालने के बाद हम इसको फ्रिज में रखना है, जिसके वो दो गुना टेस्टी बन जाता है हमारा कस्टर्ड यहाँ पे। तो इसको मैंने एक बर्तन में निकाल दिया है। अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे और फ्रिज में रखने के बाद हम इसको एक घंटे या दो घंटे के बाद निकाल देंगे। तो हमने इसको निकाल दिया है। निकालने के बाद हम इस एक प्लेट में निकाल देंगे और ऊपर से हमें जो भी फ्रूट पसंद है वो हम डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मैंगो डाला है और बनाना डाला है। आप यहाँ पे पोमोग्रेनेट, अंगूर सारी चीज़ें यहाँ पे डाल सकते हो। अब मैं यहाँ पे थोड़े से ऊपर से ड्राई फ्रूट डालती हूँ। ये ड्राई फ्रूट बिल्कुल ऑप्शनल है, पसंद है तो डाल सकते हो, वरना स्किप कर दो। ये कस्टर्ड बहुत ही बढ़िया लगता है, ज़रूर बना के ट्राई कीजिए आप, और पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।